नमस्कार, मैं हूं विजया और आप देख रहे हैं FilmiBeat. Isha Koppikar यानी कि Khallas girl, Bollywood में वो Khallas girl के नाम से फेमस हुई। Isha Koppikar ने कई फिल्मों में काम किया और बहुत सी फिल्मों में उन्होंने अपनी अच्छी एक्टिंग की। हालांकि बाद में ईशा ने फिल्मों से दूरी बना ली। आइए आपको बताते हैं कौन है Isha Koppikar और कैसी है उनकी कहानी। Bollywood की जानी मानी एक्ट्रेस और आइटम गर्ल Isha Koppikar का जन्म 19 सितंबर 1976 को Mumbai में हुआ था। ईशा ने अपने करियर की शुरुआत विज्ञापन फिल्मों से की थी। ईशा अपनी फिटनेस के लिए जानी जाती हैं। ईशा बहुत हॉट हैं। Bollywood में वो एक बेहतरीन आइटम गर्ल के रूप में अपनी खास पहचान रखती हैं। उन्हें Khallas girl के लिए जाना जाता है। आज भी जब भी Khallas girl की बात होती है तो Isha Koppikar का नाम सबसे पहले सामने आ जाता है। साल उन्नीस सौ पंचानवे में ईशा ने मिस India प्रतियोगिता में हिस्सा लिया। इस प्रतियोगिता में ईशा मिस टैलेंट चुनी गई। ईशा ने अपने सिने करियर की शुरुआत साल उन्नीस सौ अट्ठानवे में रिलीज तमिल फिल्म Kaadhal Kavidai से की थी। फिल्म Fiza Isha Koppikar के करियर की पहली हिंदी फिल्म थी। इस फिल्म के बाद ईशा ने Fiza, Company, कांटे, डी, क्या कूल है हम, Maine Pyaar Kyun Kiya, डरना ज़रूरी है, डॉन, सलाम इश्क, एक विवाह ऐसा भी और Shabri के साथ करीब 45 फिल्मों में एक्टिंग की और इन सभी फिल्मों में ईशा ने अपनी एक खास पहचान बनाई। हालांकि उन्होंने फिल्मों में ज़्यादा दिनों तक काम नहीं किया। ईशा ने साल 2009 में टिम्मी नारंग से शादी कर ली और उसके बाद उन्होंने फिल्मों में काम करना बंद कर दिया। ईशा इन दिनों फिल्मों में एक्टिव नहीं है। Isha Koppikar की अंतिम फिल्म थी Shabri. Isha Koppikar की ये फिल्म तब रिलीज हुई जब उनका करियर पूरी तरह से खत्म हो चुका था। इस फिल्म में उनके अभिनय को काफी पसंद किया गया। वो दमदार एक्टिंग के साथ नजर आईं, पर कह सकते हैं कि अगर शायद ये फिल्म सही समय पर आती तो उन्हें अपने शानदार अभिनय का कुछ फायदा जरूर मिलता। तो ये है Isha Koppikar की अनसुनी कहानियाँ। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही।